Hello everyone, welcome back to NG fun learning. आज के वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ practice worksheets of pronoun for class one kids. इससे पहले मैं क्लास वन के बच्चों को Pronoun में क्या सिखाया जाए, कैसे समझाया जाए और कौन-कौन से Pronoun बच्चे को बताया जाए, इस पे डिटेल्ड वीडियो बना चुकी हूँ। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, वो भी आप ज़रूर चेकआउट करें। और आज के वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ different different patterns of worksheets, जिससे आप बच्चे की रिविज़न कराएँ, उसकी प्रैक्टिस करवाएँ घर पे। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। क्लास वन के बच्चों को generally he, she, I, you, we, they and it, ये सेवन Pronoun वर्ड ही प्रैक्टिस कराए जाते हैं। तो अब देखते हैं इनके लिए प्रैक्टिस Worksheets. पहला वर्कशीट आप इस तरह से बनाइए, फ्लावर बना दिए, अब सेंटर में आपने लिख दिया ही या शी। अब बच्चे से बोलिए कि तुम्हें लिखना है पेटल्स में कि तुम ही किसके लिए यूज करने वाले हो, तो तुम अपने पापा के लिए यानी फादर के लिए, और फिर टीचर के लिए, अंकल के लिए, बॉय का नाम लिख सकते हो, अपने किसी फ्रेंड का नाम लिख सकते हो, को, कोई शॉपकीपर है, जितने भी मेल पर्सन हैं और सिंगल हैं उनके नाम तुम्हें यहाँ लिखना है जिनके लिए तुम ही यूज करने वाले हो। इसी तरह से सी, सी किन किन के लिए यूज होने वाला है वो तुम्हें यहाँ लिखना है, तो मम्मा या फिर तुम्हारी कोई क्लासमेट, गर्ल के नेम जितने भी हैं उनके लिए, तुम्हारी टीचर मैम के लिए, आंट के लिए, दीदी के लिए, सिस्टर के लिए क्या यूज होने वाला है, शी। तो इस पेटल्स में तुम्हें उन वर्ड्स को लिखने हैं जो तुम्हें शी के लिए यूज करने वाले हो। इसी तरह से इट, इट किसके लिए यूज हो सकता है, कोई भी थिंग, तो टेबल हो गया, चेयर हो गया, कोई प्लांट हो गए, फ्रूट हो गया, बुक हो गई, नोटबुक हो गई, पेंसिल, इरेजर या कुछ भी और भी एनिमल के नाम, वो सारे तुम इसमें लिख सकते हो सोच सोच कर। तो इस काम में बच्चे को बड़ा मजा आता है। इसी तरह से वी, वी तुम किसके लिए लिख सकते हो, वैसे ग्रुप जिसमें तुम हो और तुम्हारे कोई फ्रेंड हैं या तुम और तुम्हारे पापा हैं, तो इस तरह से तुम आई एंड अपने किसी फ्रेंड का नाम लिख दो, किसी क्लासमेट का नाम लिख दो, भाई बहन किसी का भी नाम लिखो। इसी तरह से दे के लिए समझाइए कि ग्रुप जिसमें तुम नहीं हो तो वो दे कहलाएंगे। अब देखते हैं दूसरा pattern, write the correct pronoun. यहाँ क्या करना है, आपने डिफरेंट डिफरेंट Noun लिख दिए हैं। अब सामने बच्चे को इसके लिए करेक्ट Pronoun क्या होने वाला है वो लिखेगा। जैसे तनु, तनु एक गर्ल है तो गर्ल के लिए क्या Pronoun आता है, शी। जॉनी एक बॉय है, सिंगल बॉय के लिए क्या आने वाला है, ही। इस तरह से रीना एंड आई, अब दो लोग हैं जिसमें तुम भी हो तो यहाँ क्या होने वाला है, वी। टीना एंड अवी, यहाँ दो लोग हैं लेकिन तुम नहीं हो तो दे।
इस तरह से मैंगो, मैंगो एक थिंग हो गया, फ्रूट है, तो इसके लिए इट। इसी तरह से टेबल के लिए इट। पापा, पापा एक मैन हो गया, सिंगल मैन, तो उनके लिए ही। डॉग एनिमल है, तो उसके लिए क्या होने वाला है वो खुद सोच कर लिखेगा इट। ट्री, ट्री के लिए क्या होने वाला है इट है। ये हो गया। अब देखते हैं थर्ड टाइप ऑफ वर्कशीट्स। इसमें बच्चे को बड़ा मजा आता है। ये है मैचिंग। अब यहाँ आप ये रफली डायग्राम बना दीजिए, बच्चे डायग्राम से अट्रैक्ट होते हैं तो इसमें उन्हें मजा आने वाला है। अब ट्री है, ट्री के लिए कौन सा Pronoun यूज होने वाला है उससे इसे मैच कर दो, इट। अब यहाँ कलरिंग भी कराइए बच्चे से। हट, हट क्या होने वाला है इट। मैंगो, मैंगो भी इट। कैट, कैट भी इट। गर्ल, गर्ल के लिए क्या होने वाला है, सिंगल गर्ल है तो सी। इस तरह से बॉय की पिक्चर है तो he. Now fourth type of worksheets. यहाँ सेंटेंस में वर्ड को अंडरलाइन कर दिया है। अब बच्चे को टिक आउट करना है। ए बी सी तीन ऑप्शन दे रखे हैं। जैसे सेंटेंस है my dad is a doctor, my dad underline किया हुआ है तो इसके लिए क्या होने वाला है, शी नहीं, ही या इट, तो ही। गुड हो गया। Rosie is a good dancer, Rosie एक गर्ल है, गर्ल के लिए she. The train has stopped, train एक थिंग हो गया तो इसके लिए it. Nitin and I went to park, we. Sita, Renu and Riya are friends, तीन लोग हैं, ग्रुप है, पर तुम नहीं हो तो दे। इस तरह से। Now fifth type of worksheets, इसमें क्या है, underline the pronoun in the sentence. अब बच्चे को सेंटेंस रीड करना है और Pronoun को अंडरलाइन करना है। जैसे first example, teacher helped then she read, teacher ने हेल्प किया तब उसने रीड आउट किया, तो यहाँ she. Please open and show it, it. Raju hit it with a stone, तो यहाँ it. We bought a gift for you, we. They are busy in study, they. The fan is new and it works, sorry it works well, it. We met uncle Tom, तो अब यहाँ पे we Pronoun हो गया। अब नेक्स्ट वर्कशीट पैटर्न देखते हैं, tick out the correct pronouns. यहाँ ऑप्शन में Pronoun लिखा हुआ है तीन और सेंटेंस के साथ क्या मैच हो रहा है उसे बच्चे को टिक करना है। जैसे बच्चे से बोलिए कि तुम सेंटेंस के साथ इसको रीड करो, ही के साथ मैच हो रहा है, इट के साथ या दे के साथ, तो ही इट फीड्स बर्ड, नहीं ही फीड्स, यस ही, तो इसको टिक आउट करना है। सैम एक बॉय है तो बॉय के लिए क्या होने वाला है, सिंगल बॉय के लिए ही, तो ही को टिक करो। We I U am happy, अब यहाँ बहुत ईजी आ गया, एम किसके साथ होता है, आई के साथ, यू और वी के साथ एम नहीं होने वाला है, यानी आई करेक्ट आंसर है। You I we are a strong boy, एक बच्चे की बात हो रही है और आर के साथ आई नहीं आ सकता, तो इस तरह से भी बच्चे इसको रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि you are a Strong boy. Sentence के साथ क्या मैच हो रहा है, इधर वाले सेंटेंस से तुम्हें हिंट मिलेगी, ऐसे समझाइए। Then you they it runs fast. अब रन्स फास्ट, रन्स एनिमल भी रन कर सकते हैं, यू के साथ एस नहीं होगा, दे के साथ एस नहीं लगेगा। इस तरह से समझ में आएगा बच्चे को, it runs fast. Now she, they या it dances well, dances well तो दे और इट नहीं होने वाला है, शी डांसेज वेल। ये थोड़ा सा ट्रिकी है जहाँ बच्चे को थिंक करना है देन आंसर करना है। ये हो गया। अब rewrite the sentence using pronoun. अब सेंटेंस लिखा हुआ है उसे तुम्हें फिर से लिखना है, पर यहाँ नाउन की जगह Pronoun लिखना है। जैसे मनीष रन्स फास्ट, तो मनीष की जगह ही रन्स फास्ट, ये हो गया। The dog walked at the cat, तो डॉग की जगह क्या लिखना है, it walked at the cat. Rumi is flying a kite, अब रूमी एक गर्ल है तो इसके लिए क्या आने वाला है, शी। उसके बाद सेंटेंस सेम होगा, इज फ्लाइंग अ काइट। इसी तरह से Rashi, Rumi and I are playing, जब तुम भी हो तो ग्रुप क्या कहलाएगा, वी आर प्लेइंग। इस तरह से next, Ram, John and Sam are singing, यहाँ एक से ज़्यादा लोग हैं पर तुम नहीं हो तो दे आर सिंगिंग। इस तरह से सेंटेंस में तुम्हें करेक्ट Pronoun पुट करना है और सेंटेंस को फिर से लिखना है। इससे बच्चे के लिखने की हैबिट भी होने वाली है और Pronoun का रिवीजन तो हो ही रहा है। तो इस तरह से आप बच्चे की प्रैक्टिस करवाइए Pronoun से रिलेटेड। एक्चुअली बच्चे क्लास वन में Pronoun क्या है, कौन सा सही होगा, इसी में कंफ्यूज रहते हैं। नाउन और Pronoun में कई बार कंफ्यूज रहते हैं। तो एक वर्कशीट आप उस तरह से भी बना सकती हैं कि आपने नाउन और Pronoun को मिक्स करके लिख दिया है। अब बच्चे से बोलिए कि तुम्हें नाउन इधर लिखना है, Pronoun इधर लिखना है, इससे भी उनका कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला है। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप से आप बच्चे की प्रैक्टिस करवाइए, इससे Pronoun को लेकर उनकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। तो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। यूजफुल लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching, bye bye.